जब सर्दी बहुत लगे है तो सर्दी को भी बर्दाश करना पड़ता है और देखे हम बर्दाश करने के लिए आग चाय पी रहे हैं तो क्यों ना हम बात ही सर्दी से करने मौसम के बदल पे तेवस लेकिन सर्दी को माफ भी करें के ना करें सर्दी को माफ किया हमने कि तौकर इस लिए की है जाते-जाते दो दफा ऐसा हो गया है कि सर्दी जाते-जाते फिर लॉट आती है आउकमचो ρही हो रही होती है जनाब सूरज की लेकिन बादल देख रहे हैं आपर से कहां बरसना है जहां पहाड होते हैं वाँ बर्फबारी हो जाती है और जिस तरह कल से फिर बारिशों का नया सिलसला शुरू हो चुका है बहुत से इलाके और बुल्क के बहुत से शेर ऐसे हैं जहां बार्शे हुई और बर्फबारी भी हुई तो क्यों ना अगर मौसम की बाद छेड़ ही दी है दूआ तो मुख्तलिफ शेरों का रुख करते हैं हमारे नुमाइंदे हमारे साथ हैं सवाद कराची और कोईटा का हम मौसम का हाल जानते हैं सवाद से उबैद फजल, कराची से सबार नूर और कोईटा से बुश्रा कमर हमारे साथ है तो हम रुख कर लेते हैं सवाद का, कराची शहरे कारिद का हाल सबार ने बहुत अच्छे से बताती है सवाद से उबैद, आप हमें क्या अपडेट कर रहे हैं, सवाद का मौसम कैसा है, वहाँ पर तो सया बड़े शौक से जाते हैं बर्फबारी का कुछ बताईए, वहाँ क्या हो रहा है और मैक में मौसमियाद का क्या कहना है अगले आइंदा चंद घंटों या चंद दिनों की पेशगोई क्या की गई है बिलकुल, और वो कहते हैं न अब दिल के अर्मा आंसों में बह गए गए, बहुत प्लैन था दुआ का इस दफ़ा बर्फबारी देखने का शिमाली लाखा जात में, लेकिन आंसों नहीं बह गए गए, बर्फ बह रही है लेकिन अभी बर्फ है, सवाद का चुके अबैद में बताएंगे, जी उबैद. कालाम और मालम जबा महोडन और दीकर सेयाधी मकामात में चका बरफ प्लब पढ़ चूकी है, और यहां से ने सिरफ वो खुबसूरत मनाजिर से लुटफ अंदोज हो रहें बलके यहां बरबबारी से और बरब से भी खुब लुटफ उटा रहे है सया जो है वो कालाम मालम जब बहुत दीगर सयाती मकामात में जो हुटलों में डेरे डाले हुए और बरबारी के इंतिजार में है कि कब ये आस्मान से जो ही सुपेद गाले है वो गिरेंगे और वो खुब यहां पे जो है उडोफ करेंगे जो सयाती मकामात है इनमें सयाहों की भी बील लग चुकी है और वो यहां पे खुब इनज़ाय कर रहे हैं कि अबैद सयाहों की जन्नत का जाता है सवाद को आपने भी तफसीलन बताया कि किस तरीके से सयाह अभी भी यहां का रुक कर रहे हैं और वो किस तरीके से होटल्स में ठह रहे हैं आपसे यह भी पूछते हैं कि कोई किसी किसम की मुश्किलात तो नहीं हैं कि आप हमें बताया ये कौन कौन से जगए जहां पर सयाह सबसे ज़्यादा आते हैं अबैद मैं आप से ये पूछना चाहरा था कि जिस तरह कोईटा में दो डिग्री सेंटी ग्रेड है टमप्रेचर तो यहां पर क्या सुरत हाल है सवात में एक तो टमप्रेचर दूसरा ये किसी किस्म की मुश्किलाट तो नही है और खाने पीने में ज्यादा क्या चल रहा है साथ साथ मقامी लोग जो है वो उन्होंने भी सेयाहती मقامात का रुख कर लिया है और वहाँ पर जो बर्भ के सुफेद गालें इन से खूब जो है लुटफ अंदोज हो रहे हैं काने में यहाँ पर आम सी यहाँ पर जो रिवायती काने हैं वो लोग यहाँ पर इस्थिमाल करते हैं क्योंके यहाँ पर जो स्याह हजरात हैं वो स्वाद आते हैं तो रिवायती कानों से जो है खूब मेजूज होते हैं मुश्किलाद की अगर बात की जाए तो स्वाद की जितने भी स्याहती मकामात हैं उनके रोड जो है वो बिलकुल क्लियर है और जो स्याहादा जो है स्वाद आना चाते है तो बिलकुल आ सकते है और यहाद पर इंजॉय कर सकते है रोड बिलकुल क्लियर है लेकिन अपने साथ जो है गरम कपड़े और गरम जो कंबल है वो साथ जरूर लेंगे क्यूंके इसी के बगेर यहां पर मुश्किल है क्यूंके सर्दी की शिद्ध जो है वो बहुत ज्यादा है यह सुनकी मुझे हो रहे हैं बड़ जाहिर है जो इस तरह से उबैद बता रहे हैं कि एहतियाती प्राउन्स भी खाय जाते हैं बड़ा सी फूर्ड की तरह भी जा जाता है लेकिन सभा यह भी बताएं यह माइनस सेक्स और दो डिग्रीस एंडी ग्रेड यह सुनके कैसा लग रहे हैं आपको हम सुआत की बात करते हैं कराशी की बात करते हैं तो जहां जाती सर्दी लॉट लॉट आई है वहां पर खुशगवारियत का भी एहसास हुए सभा बुश्रा और अबैद फजल आप तीनों का बहुत शुक्रिया सुब सवेरे पाकिस्तान में हम बात कर रहे थे मौसम की और आपको यह भी बता रहे थे कि मौसम जाता मौसम जब लॉट आये तो वो कितना खुशगवार और मेरा दिल ये कर रहे है ये सर्द रात ये आवारगी ये नीन का बोज हम अपने शहर में होते तो घर चले जाते लबों पे आके कुलफी हो गए आशार सरदी में घजल कहना भी अब तो हो गया दुश्वार सरदी में झाल